हेलो दोस्तों, Drishti PCS यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम यहाँ पर बिहार राज्य से संबंधित स्टेट एटलस पर चर्चा करेंगे, यानी पिछले एक हफ्ते में बिहार से संबंधित वे कौन सी खबरें थी जो महत्वपूर्ण थी या जो चर्चा में बनी थी, जिनके आधार पर हमने यहाँ पर मानचित्र में सवाल फ्रेम किए हैं। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। और आज की सेशन की शुरुआत करने से पहले आपके लिए एक जरूरी सूचना है, जो कि अड़सठवीं बीपीएससी जो कि जनवरी में होने वाली है, इस पर ही आधारित है। यानी अड़सठवीं बीपीएससी प्रीलिम्स कोर्स को दृष्टि की तरफ से अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है, जो कि सामान्य अध्ययन पर आधारित होगा, जिसके एडमिशन शुरू हो चुके हैं। क्योंकि इन कक्षाओं की शुरुआत 16 नवंबर से होने वाली है, तो इससे संबंधित जो भी आपको जानकारी लेनी है या इसके एडमिशन से संबंधित आपको जो भी जानकारी लेनी है, इस कॉन्टैक्ट नंबर से आप संपर्क कर सकते हैं। नंबर क्या है? Nine three one one four zero six four four one. यह पूरी क्लासेस किस मोड में होंगी? ऑनलाइन मोड में होंगी। तो इससे संबंधित जानकारी के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है उसमें भी विजिट कर सकते हैं। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं आज के सेशन में पिछले सेशन का अभ्यास प्रश्न। पिछले एपिसोड में आपसे अभ्यास प्रश्न पूछा गया था, गौतम बुद्ध पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है, जिसके ऑप्शन थे पटना, कैमूर, जमुई या गया। तो इस सवाल का लगभग सभी बच्चों ने कमेंट सेक्शन में सही जवाब दिया है। यानी गौतम बुद्ध पक्षी अभ्यारण्य बिहार के किस जिले में स्थित है? गया जिले में स्थित है, यानी ऑप्शन डी इसका सही जवाब था। चूंकि यह पूरा सेशन मैप पर आधारित है, तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि गया की लोकेशन बिहार के मैप में कहां पर है। इसके साथ ही हम यह भी देखेंगे कि गया अन्य किन जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो यह है बिहार का मैप, जिसमें गया की लोकेशन कहां पर है। यह गया की एक खासियत यह भी है, यह बिहार के सबसे दक्षिणतम जिले के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पर है गया की लोकेशन। और गया अन्य किन जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है? औरंगाबाद, अरवल, जहानाबाद, नालंदा और नवादा, इसके साथ यह अपनी सीमा साझा करता है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि गया यहाँ पर अन्य किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा करता है। बढ़ते हैं आज के सेशन में पहले सवाल की तरफ। पहले सवाल की खबर पढ़ लेते हैं। खबर थी, सीआरपीएफ में पहली बार महिला कैडर के दो अफसरों को यहाँ पर तैनात किया गया है, जिन्हें बिहार सेक्टर में आईजी के रूप में नियुक्त किया गया है। प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा सही कथन दक्षिण बिहार की मृदा के संबंध में सही है या है? और कथन क्या है? यह मृदा गंगा नदी और छोटा नागपुर के पठार के बीच नदियों से लाए गए निक्षेप से निर्मित है। और दूसरा, इस हिस्से पर टॉल बरथल मृदा पाई जाती है। कूट क्या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना ही दो। यहाँ पर महत्वपूर्ण क्या हो जाती है? बिहार यानी दक्षिण बिहार की मृदा। क्योंकि दक्षिण बिहार की मृदा के संदर्भ में ही सवाल पूछा गया है, तो आइए हम इन दोनों कथनों पर यहाँ विचार कर लेते हैं। कथन पूछा गया है पहला वाला, कि यह मृदा यानी दक्षिण बिहार में जो मृदा पाई जाती है वह कहाँ पर गंगा नदी और छोटा नागपुर के पठार के बीच जो नदियों द्वारा निक्षेप लाया जाता है उसके द्वारा यह निर्मित है। तो यहाँ पर पहला कथन बिल्कुल सही है, क्योंकि दक्षिण बिहार के जो मैदान के आसपास मृदा पाई जाती है वह गंगा नदी जो कि बिहार में जिसका प्रवाह यह है, तो वह गंगा नदी और छोटा नागपुर के पठार, इन दोनों के बीच जो मृदा पाई जाती है वही है कौन सी मृदा, दक्षिण बिहार की या दक्षिण बिहार के मैदान वाली मृदा, जिसमें मुख्यतः कौन सी मृदाएं हैं यदि हम चर्चा करें तो यह हिस्सा जो आप देख पा रहे होंगे यह है बलथर मृदा, इसे आप दूसरे कलर में देख लीजिए, यानी यह यह मृदा है बलथर मृदा। और यदि हम टॉल मृदा के बारे में यहाँ पर चर्चा करें तो यह लोकेशन जो आप देख पा रहे होंगे यह यह है टॉल मृदा। तो दक्षिण बिहार के मैदानी क्षेत्र वाले यदि मृदा के बारे में हम चर्चा करें तो यहाँ पर ये दोनों ही कथन इसके बारे में सही हैं, यानी यहाँ पर ये दोनों ही प्रकार की मृदाएं पाई जाती हैं और यह गंगा और नदी और छोटा नागपुर के पठार के बीच जो क्षेत्र निक्षेप जो उनके द्वारा लाए जाते हैं उन्हीं के द्वारा इस मृदा का निर्माण होता है। यानी इस सवाल का जो सही जवाब होगा वह ऑप्शन सी होगा, एक और दो दोनों कथन इसके बारे में यहाँ सही है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, खबर है महानंदा नदी के दोनों ओर तटबंध बनाने की तैयारी कर रही है सरकार, इस वजह से महानंदा नदी यहाँ पर चर्चा में आ गई है। प्रश्न है, महानंदा बेसिन की सीमा निम्नलिखित में से किस राज्य से लगती है? हमारे ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल या मिजोरम। तो इस सवाल को हल करने के लिए सबसे पहले हमें देखना होगा कि महानंदा नदी या महानंदा बेसिन कहाँ पर है, यानी बिहार की मैप में इस, इस नदी की लोकेशन कहाँ पर है। फिर आप बता पाएंगे कि यह निम्नलिखित में से किन राज्यों से अपनी सीमा साझा करती है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं बिहार का नदियों वाला मैप। तो यह है नदियों वाला मैप। यदि महानंदा बेसिन की बात करें तो बिहार में महानंदा बेसिन है यह, और महानंदा बेसिन आप देख पा रहे होंगे किस राज्य से सटा हुआ है, यहाँ पर है पश्चिम बंगाल। यानी महानंदा बेसिन किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा कर रहा है, पश्चिम बंगाल के साथ। यदि हम अपने ऑप्शन के और राज्यों की बात करें तो देखिए उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल और मिजोरम इसमें शामिल है। तो आप देख पा रहे होंगे मिजोरम की यहाँ पर अवस्थिति है नहीं, काफी दूर पड़ जाता है बिहार से। वहीं उत्तर प्रदेश काफी दूर स्थित है महानंदा नदी से, मध्य प्रदेश की लोकेशन भी इससे काफी दूर है, जबकि पश्चिम बंगाल सबसे सटीक या सबसे सही जवाब माना जा सकता है। तो ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा, पश्चिम बंगाल।
बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देखते हैं। अगली खबर क्या है? गंडक नदी में पांच साल बाद सबसे ज्यादा पानी देखा गया, इस वजह से यह नदी यहाँ पर चर्चा में आ गई है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन गंडक नदी के बारे में सही है या है? कथन क्या है? यह उत्तर पश्चिम बिहार की प्रमुख नदियों में से एक है। और दूसरा कथन है, यह पश्चिमी चंपारण से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। कूट है हमारे केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो आइए सबसे पहले देखते हैं हम गंडक नदी की लोकेशन को कि यह कहाँ पर है, फिर देखेंगे इन दोनों कथनों की हम पुष्टि करेंगे। क्योंकि कथन में क्या पूछा गया है कि यह उत्तर पश्चिम बिहार की प्रमुख नदी है, तो इससे हम देखेंगे कि गंडक नदी की लोकेशन दरअसल बिहार में कहाँ पर है और क्या सचमुच यह पश्चिमी चंपारण से होते हुए बिहार में प्रवेश कर रही है या नहीं। तो आइए सबसे पहले देखें गंडक नदी को। तो यह है बिहार का मैप। बिहार के मैप में गंडक नदी का लोकेशन है यह। यह जो नदी बिहार में प्रवेश कर रही है यह गंडक नदी है। आप देख पा रहे होंगे यह बिहार में पश्चिमी चंपारण से प्रवेश कर रही है, यानी यह पश्चिमी चंपारण जिला है जो बिहार का, उससे प्रवेश करते हुए बिहार में एंट्री करती है और फिर आगे बढ़ती जाती है, आगे जाकर यह गंगा नदी से मिल जाती है। यानी यहाँ पर दूसरा कथन यदि हम देखें तो बिल्कुल सही है। यदि हम पहले कथन पर विचार करें कि यह उत्तर पश्चिम बिहार की प्रमुख नदियों में से एक है, तो आप देख पा रहे होंगे इसका लोकेशन बिहार में कहाँ पर है, उत्तर और पश्चिमी क्षेत्र में। तो यहाँ पर यह कथन भी बिल्कुल सही हो जाएगा कि यह उत्तर पश्चिम बिहार की प्रमुख नदियों में से एक है। तो यहाँ पर गंडक नदी के बारे में दोनों ही कथन सही है, यानी ऑप्शन सी एक और दो दोनों इसका सही जवाब हो जाएगा। अगले प्रश्न में बढ़ने से पहले आप गंडक नदी को और जूम करके देख सकते हैं। यह मैप में आप देख भी पा रहे होंगे, यह है गंडक नदी जो पश्चिमी चंपारण से बिहार में प्रवेश कर रही है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देख लेते हैं। अगली खबर है, बिहार शरीफ नवादा रेलवे लाइन में सर्वे पूरा हो गया और इससे संबंधित जो भी डेटा था वह रेलवे बोर्ड को भेजा गया है। प्रश्न है, नवादा जिला बिहार के किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है? प्रमंडल यानी डिवीजन के संदर्भ में सवाल फ्रेम किया गया है। ऑप्शन है तिरहुत, मगध, सारण या पूर्णिया। तो आइए सबसे पहले बिहार के मैप में देखते हैं नवादा जिला को कि नवादा जिले की लोकेशन बिहार में कहाँ पर है। तो आइए सबसे पहले बिहार के मैप में देखते हैं कि नवादा की लोकेशन कहाँ पर है। तो यह है बिहार का मैप जिसमें यहाँ पर है नवादा। यदि यह पूछा जाए कि नवादा किन अन्य किन जिलों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो इसमें गया, नालंदा, शेखपुरा और जमुई शामिल है। तो यहाँ पर नवादा की लोकेशन महत्वपूर्ण थी, इसलिए हमने नवादा को देख लिया। अब देखिए प्रमंडल वाले मैप में कि नवादा कहाँ पर है, तो यह है नवादा की लोकेशन। देखिए आप, और यह किस प्रमंडल के अंतर्गत शामिल है? देख पा रहे होंगे मगध प्रमंडल, यानी कि नवादा मगध प्रमंडल का एक हिस्सा है या मगध प्रमंडल का ही एक जिला है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि मगध प्रमंडल में अन्य कितने जिले शामिल हैं और उनके नाम क्या हैं। तो हम देख लेते हैं हमारे ऑप्शन में मगध कहाँ पर है। ऑप्शन बी मगध यानी नवादा मगध प्रमंडल का ही एक हिस्सा है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देखते हैं। अगली खबर है नदी जोड़ो परियोजना में शामिल होगी हरोहर नदी। इस वजह से हरोहर नदी यहाँ पर चर्चा में आ गई है। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन हरोहर बेसिन के बारे में सही नहीं है और है। सवाल फ्रेम किया गया है सही नहीं है के संदर्भ में, तो इसे ध्यान से पढ़िएगा। कथन क्या है, हरोहर बेसिन गंगा नदी के दाएं किनारे में स्थित है और दूसरा है और दूसरा कथन है इसके पश्चिमी हिस्से में केउल बेसिन स्थित है। कूट है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण क्या है, सबसे पहले हरोहर नदी देखते हैं कि यह कहाँ पर है, हरोहर बेसिन कहाँ पर है, फिर आप बता पाएंगे कि क्या इसके संदर्भ में ये दोनों कथन सही हैं या नहीं। तो आइए सबसे पहले देखें हरोहर नदी को। तो यह है बिहार का मैप जिसमें हरोहर बेसिन कहाँ पर है, यह, और इसमें पहला कथन चूंकि गंगा नदी के सापेक्ष पूछा गया है हरोहर बेसिन के बारे में, तो हम जानते हैं यह है गंगा नदी की लोकेशन जो कि पश्चिम से पूर्व की ओर यहाँ पर बह रही है, यानी इस इस दिशा में बह रही है। तो यह हिस्सा गंगा नदी का बायां हिस्सा होगा और यह दायां, यानी हरोहर बेसिन गंगा नदी के दाएं हिस्से में स्थित है। यानी यहाँ पर यदि हम पहले कथन पर चर्चा करें तो हमारा पहला कथन सही हो जाएगा कि यह बेसिन गंगा नदी के दाएं किनारे में स्थित है। यदि दूसरे कथन को देखें कि इसके पश्चिम में केउल बेसिन है या नहीं, तो हम सबसे पहले देखेंगे यह है हरोहर बेसिन जिसके पूर्व में है केउल बेसिन और पश्चिम में है पुनपुन बेसिन, यानी यहाँ पर पश्चिम में कौन सा बेसिन है, पुनपुन बेसिन, यानी यहाँ पर दूसरा कथन गलत हो जाएगा क्योंकि केउल बेसिन इसके पूर्व में स्थित है। तो यहाँ पर कौन सा कथन गलत है, दूसरा। और सही इसी संदर्भ में भी सवाल पूछा गया है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो केवल दो कथन सही नहीं है, यानी ऑप्शन बी केवल दो इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देखते हैं। अगली खबर है मुजफ्फरपुर में बिना सूचना प्लेटफॉर्म बदलने पर स्टेशन मास्टर को यहाँ निलंबित कर दिया गया, इसलिए मुजफ्फरपुर महत्वपूर्ण हो जाता है, खबरों में आ गया है। प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है, इस शहर को 1972 में मुजफ्फरपुर से पृथक करके बनाया गया था। दूसरा, यह बिहार के उत्तरी भाग में स्थित है। यहाँ पर दोनों कथन एक विशेष शहर के बारे में बताया जा रहा है बिहार के, तो इसके बारे में कूट क्या है, उपयुक्त कथन निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले के बारे में सही है।
आपको बताना है दोनों कथनों को ध्यान से पढ़कर कि इन दोनों कथनों के बारे में यदि हम इन चार ऑप्शन पर गौर फरमाएं तो कौन सा ऑप्शन सबसे सटीक या सही बैठता है। हमारे ऑप्शन क्या है? नालंदा, गया, पश्चिमी चंपारण और सीतामढ़ी। ध्यान से पढ़िए, इसमें पहला जो कथन है वह यह कहता है कि इसे, इस शहर को या इस जिले को 1972 में मुजफ्फरपुर से अलग किया गया था। और दूसरा कथन क्या कहता है? यह बिहार के उत्तरी भाग में स्थित है। यदि हम देखें ऑप्शन में से सबसे पहले दूसरे कथन पर विचार करें तो उत्तरी भाग में यहाँ पर कहा गया है। तो यहाँ देख लीजिए कौन से दो जिले हैं जो बिहार के उत्तरी भाग में स्थित नहीं है, तो इसमें एक हो जाएगा नालंदा और गया, यानी ऑप्शन ए और बी यहाँ पर एलिमिनेट हो जाते हैं। यदि हम पश्चिमी चंपारण और सीतामढ़ी पर चर्चा करें तो इसमें क्या कहा गया है कि 1972 में यह मुजफ्फरपुर से पृथक हुआ है। तो आइए मैप में देखते हैं लोकेशन को। तो देखिए यह है मुजफ्फरपुर और यह है पश्चिमी चंपारण। तो पश्चिमी चंपारण दरअसल चंपारण को विभाजित करके पूर्वी और पश्चिमी चंपारण के रूप में बना था, यानी यहाँ पर पहला कथन गलत हो जाता है क्योंकि मुजफ्फरपुर से अलग होकर 1972 में सीतामढ़ी बना था। तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा हमारा? सीतामढ़ी, ऑप्शन डी, ना कि पश्चिमी चंपारण। तो यहाँ पर ये दोनों कथन सबसे सटीक और सबसे सही किसके बारे में है? सीतामढ़ी जिले के बारे में सही है। आइए सीतामढ़ी की लोकेशन देख लेते हैं। सीतामढ़ी की लोकेशन हो जाएगी बिहार के मैप में यह। तो यह किसके साथ अपनी सीमा साझा कर रहा है बिहार में? देख पा रहे होंगे ईस्ट चंपारण, शिवहर, मुजफ्फरपुर, दरभंगा और मधुबनी के साथ यह अपनी सीमा साझा करता है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देख लेते हैं। अगली खबर है बिहार नेपाल बॉर्डर पर फिर उठा सीमा विवाद। इस वजह से यह बॉर्डर या यह क्षेत्र चर्चा में आ गया है। प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती है? ऑप्शन है सिवान, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज और शिवहर। यहाँ पर महत्वपूर्ण क्या है, किस जिले की सीमा उत्तर प्रदेश से नहीं लगती? तो यहाँ पर बिहार और उत्तर प्रदेश इन दोनों की जो बॉर्डर है वह महत्वपूर्ण हो जाती है। तो आइए देखते हैं मैप में हम इन दोनों की बॉर्डर को। तो बिहार के किस हिस्से में स्थित है उत्तर प्रदेश? पश्चिमी क्षेत्र में। तो यह है बिहार का पश्चिमी हिस्सा जिसमें ये जिले हैं जो उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं। अब आपको देखना है कि ऑप्शन में वह कौन सा जिला है जो शामिल नहीं है, क्योंकि शामिल नहीं है के संदर्भ में सवाल फ्रेम किया गया है। तो देखेंगे हम सिवान, पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज और शिवहर, इन चारों की लोकेशन। यदि हम देखें कि सिवान, यहाँ पर पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज और शिवहर, तो आप स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे कि शिवहर वह जिला है जिसकी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ नहीं लगती, जबकि यहाँ पर पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज और सिवान की सीमा उत्तर प्रदेश के साथ लगती है। तो यहाँ पर हमारा जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी शिवहर इसका सही जवाब होगा, क्योंकि शिवहर उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ।
अगली खबर आपके लिए अभ्यास प्रश्न के रूप में है, जिसकी खबर क्या है? करकट जलप्रपात में बढ़ी मगरमच्छ की संख्या, इस वजह से यह जलप्रपात चर्चा में आ गया है। प्रश्न है, करकट जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? ऑप्शन है कैमूर, नवादा, गया या बेगूसराय। तो इस सवाल का सही जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें, क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया हमें और बेहतर बनने के लिए प्रेरित करती है। पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।